आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
The question is, write the IUPAC names of para-toluidine and trimethylamine. यहाँ पर हमें टू केमिकल कंपाउंड्स के नेम गिवन है, हमें बताने हैं इनके IUPAC नेम्स। पैराटोलुइडीन का स्ट्रक्चर इस तरह से है, यहाँ पर है बेंजीन रिंग, इससे यहाँ पर बॉन्डेड है methyl group, C H three group, and यहाँ पर है एन एच टू ग्रुप। इसका हमें IUPAC नेम बताना है। यहाँ पर बेंजीन रिंग से बॉन्डेड है एक तो अमीनो ग्रुप एंड बॉन्डेड है मिथाइल ग्रुप। IUPAC नेम के लिए सबसे पहले हम देखते हैं लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो कि होती है उस कंपाउंड के पेरेंट चेन। यहाँ पर लॉन्गेस्ट कार्बन चेन कहाँ है? ये बेंजीन रिंग के अंदर है। सिक्स कार्बन की साइक्लिक रिंग है, दैट इज बेंजीन रिंग। तो benzene ring is the parent group. अब हमें पेरेंट ग्रुप का नंबर करना है। हम नंबर करते हैं according to lowest locant rule. Lowest locant rule के अंदर हमें फंक्शनल ग्रुप को लोएस्ट लोकेंट देना होता है। यहाँ पर जो फंक्शनल ग्रुप है, functional group that is amino group and C H three that is an alkyl group is considered a substituent. तो हमें सबसे लोअर लोकेंट देना है अमीनो ग्रुप को, तो हम यहाँ से नंबर करेंगे। यहाँ पर जो हमारा सब्स्टिट्यूएंट है दैट इज मिथाइल, जिसका लोकेंट है फोर, तो नेम शुरू होगा इस तरह से फोर मिथाइल। पहले हम लिखते हैं substituent name and then the parent and then the parent name. यहाँ पर जो हमारा पेरेंट है that is benzene ring. Benzene ring से बॉन्डेड है यहाँ पर अमीनो ग्रुप। जब बेंजीन से एन एच टू ग्रुप बॉन्डेड होता है तो इसको कहा जाता है एनिलिन। ये फिनाइल अमीन का, फिनाइल अमीन का कॉमन नेम है, बट एनिलिन को IUPAC नेम में भी, IUPAC नेम के अंदर भी रिटेन किया जाता है इसी नेम को फॉर दिस ग्रुप। तो यहाँ पर जो पेरेंट नेम है उसमें हम लिख सकते हैं फोर मिथाइल के बाद aniline. Therefore the IUPAC name of para-toluidine is four methyl aniline. अब हम देखेंगे trimethyl amine. Trimethyl amine मतलब नाइट्रोजन से जब बॉन्डेड हो three methyl groups, this is trimethyl amine. हमें सबसे पहले लॉन्गेस्ट कार्बन चेन देखनी है। यहाँ पर जो भी कार्बन चेन है that is of one carbon atom, यहाँ पर एक ही कार्बन है दैट इज मिथाइल, तो हम एक को कंसिडर कर लेंगे पेरेंट ग्रुप, एक को हमने कंसिडर कर लिया पेरेंट ग्रुप। अब नाइट्रोजन से और दो जो मिथाइल ग्रुप्स बॉन्डेड है वो हो गए सब्स्टिट्यूएंट। अमीन के अंदर हम जब सब्स्टिट्यूएंट लिखते हैं तो हमें उनकी पोजीशन बतानी है, क्योंकि ये पेरेंट चेन के बाहर है, ये नाइट्रोजन से बॉन्डेड है। पेरेंट चेन हमारी इतनी है, दिस इज पेरेंट चेन। तो पेरेंट चेन के बाहर है तो हम उनको नंबर नहीं कर सकते, जिस तरह से हमने यहाँ पर लोकेंट दिया था मिथाइल को, यहाँ पर नाइट्रोजन से बॉन्डेड है ये सब्स्टिट्यूएंट्स, तो हमें इनको कैसे लिखना है, नाइट्रोजन लिखना है। यहाँ पर लिखना है हमें एन एन, बिकॉज यहाँ पर नाइट्रोजन से बॉन्डेड है two methyl groups and two methyl groups है, इसलिए दोनों के लोकेंट हो गए एन एन, एंड यहाँ पर लिखना है हमें डाई मिथाइल, क्योंकि टू मिथाइल ग्रुप्स बॉन्डेड है नाइट्रोजन से।
दोनों ही सेम नाइट्रोजन से बॉन्डेड है। ये हो गया सब्स्टिट्यूएंट। अब पेरेंट चेन है हमारी 1 कार्बन चेन। 1 कार्बन चेन के लिए हम यूज करते हैं मेथ, M E T H, meth. और ये जो सी एच थ्री ग्रुप आया है ये किस हाइड्रोकार्बन से आया है? मीथेन से आया है, ये आया है फ्रॉम मीथेन। तो यहाँ पर हमें अल्केन का सफिक्स एन लिखना है, मेथ के बाद लिखना है एन, और उसके बाद जो फंक्शनल ग्रुप है हमारा that is amine, it is an amine. तो अमीन का जो सफिक्स होता है दैट इज ऑल्सो अमीन। अब हमें एन के बाद लिखना है अमीन, तो हम यहाँ पर एन का ई ड्रॉप कर देते हैं, अल्केन का जो सफिक्स एन है उसका ई ड्रॉप कर देते हैं बिकॉज टू वॉवल साथ में नहीं आ सकते। हमें मेथ के बाद लिखना है एन एंड देन लिखना है अमीन। IUPAC name of trimethylamine is N N dimethyl methanamine. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।